नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ देशी नुस्कों के बारे में तो दोस्तो हमारी वीडियो का टॉपिक है पहुत छोटे छोटे मगर कमाल के नुस्के तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज की वीडियो नमबर एक पढ़ाई के दोरान चोकलेट खाने से यादास अच्छी होती है नमबर दो इनसान के सरीर का तापमान ठंडा रहने पर उसके नाखुन जल्दी बढ़ते है नमबर तीन, रोज सुबह स्याम कीवी फल का सेवन करने से नींद नहीं आने के बिमारी खत्म होती है और व्यक्ति को प्रती दिन प्रयाप्त नींद आती है नमबर चार, फेस को गरम पानी से कम ही धोएं, स्केन से गरम पानी नैचरल ओयल हटा देती है जिससे चहरा रूखा नजर आता है पानी को ठंडे या हलके गरम पानी से ही अपना चहरा वोश करें नमबर पाच, खाना खानी के बाद अकसर नीद आने लगती है और ऐसा हमारे शरीर में खून का दबाब कम हो जाने के कारण होता है नमबर छे, एक मामूली एक्स्रे करवाने से भी शरीर को इतनी हानी होती है कि उसके भरपाई करने में एक वर्स का समय लग जाता है नमबर 7. जब इंसान ज़ादा टेंशन में होता है तो खून गाड़ा होने लगता है जिससे खून के ठक्के बनने लगते हैं यही कारण है कि ज़ादा टेंशन लेने से हार्ट अटैक आने का खतरा होता है नमबर आठ लीची के बीज खाने नहीं चाहिए क्योंकि ये जहरेले होते हैं नमबर नो आम का छिलका भोजन को पचाने में मदद करता है साथ ही ये बजन कम करने में भी सायख होता है नमबर दस दिन भर की ठकान के बाद यदि आपको आराम चाहिएं तो एक ठंडे पानी की बोतल को अपने पैरों की नीची रख कर आगे पीछे करें जल्दी ही पैरों की ठकान दूर होगी नमबर ग्यारा तरबूज खाने से दिमाग शान्त रहता है और गुस्सा कम आता है असल में तरबूज की तासिर ठंडे होती है इसलिए ये दिमाग को शान्त रखता है दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत हैंने वाद दोस्तों